हेल फेरंट्स वागते आपको यूटूब चिनल टेक्निकल होस्ट में इस वीडियो मास हम बात करने वाले हैं वीवो की तरब से आने वाले एक नए स्मार्टफोन के बारे में जिसका नवे वीवो एक संडेड ये स्मार्टफोन किस स्पेसिकेसन फीचर्स एंड किस अपनाच हो सकती है इस वीडियो मास हम बात करेंगे तो चलिए फेरंट्स आगे बढ़ते और अब बात करते हैं इस पून के कैमरे से इस पून के बैक साइट पे क्वार्ट कामरा पैटरन देखने को मिलेगा जहां में कामरा लेंस 200 मेगा पिक्सल का होगा और साथ ही अधर करें तो फ्रंट्स आइड में 32 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा देखने को मिल जाएगा जिसके हेल्प से कपी बिटर क्वालिटी की सेलफी को कैप्चर कर पाएंगे और साथे फ्रंट कैमरे के हेल्प से वाइस स्टेबल क्लिप्स एंड डिवल वीडियो कॉल जैसे फीचर यूज कर पाएंगे आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं पावर बैकप की तो इस फोन में इंस्टॉल की गई है साथ जार इमेस की पावफुल बैटरी जो की आने वाली है 80W वायर चार्जिंग एंड वायरलेस चार्डिंग सपोर्ट के साथ परफॉमेंस की अगर बात कर इस फोन का परफॉमेंस नक्स्ट लेवल का होने वाला है क्योंकि इस फोन में यूज क्या है है लेटेस्ट Qualcomm Snapdragon 388 की चिपसेट जो की एक 5G प्रोसेसर होगा साथ ही ये स्मार्टफोन Android 12 बेस्ट होगा वीवो का ये स्मार्टफोन 12GB RAM options में देखने को मिल जाएगा जहां 512GB की internal storage देखने को मिलेगा वीवो का ये स्मार्टफोन dual mini SIM slot के साथ देखने को मिल जाएगा डिस्प्ले के अगर बात के रहे तो इस पोन में 6.7 इंचिस की स्क्वेर कर्व सूपर रमूलेट डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी जो की 160 हर्ट अज रिफ्रेस रेट के साथ आएगा और साथ ही SDR 10 प्लस का सपोर्ट भी रहेगा साथे privacy and security के लिए इस पोन में optical in-display fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा जो की काफी fast and reliable होगा इसका यूज़ करके स्मार्ट फोन की डिटा को fully secure कर पाएगे वीवो का ये स्मार्ट फोन IP68 certified स्मार्ट फोन होगा मिन्स की ये फोन waterproof and dust proof स्मार्ट फोन होगा एडिशनल फीचर्स की बाद के लिटी स्पोन में duals to speaker stall vatmos का support भी देखने को मिल जाएगा ये स्मार्ट फोन दुझर 22 में market में देखने को मिल सकता है ये वीडियो पर इंडियो होती है वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को हम मिलता है नक्स्ट वीडियो में थैंक्यू फैंस